हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करें कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में जो कि संबंधित हैं एक लाख पदों पर नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन की घोषणा के बारे में, जिसमें तीस हज़ार पद प्राथमिक शिक्षक भर्ती के हैं, बीस हज़ार जो पद हैं वो सिक्स टू एट जूनियर शिक्षक भर्ती के हैं। इसके अलावा लगभग बावन से तिरपन हज़ार पद TGT और PGT शिक्षक भर्ती के हैं। इसके एग्ज़ाम आवेदन, इसके अलावा और भी बहुत सारी बातों को लेकर इस वीडियो में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें और वीडियो को लाइक कर दें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी online Adda for study YouTube channel से मिलती रहे। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। आगे बढ़ने से पहले हम बात करें BIHAR D.EL.ED की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है, जो कि आपको स्टडी गाइड देखने के लिए मिलती है नवीनतम पाठ्यक्रम पर आधारित। इसमें आपको 3000 से ज़्यादा बहुविकल्पीय क्वेश्चन, चार सॉल्व पेपर और 100% आप सभी के अकॉर्डिंग टू सिलेबस इसको तैयार किया गया है। सामान्य Hindi, गणित, विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, जनरल English, इसके अलावा तार्किक विश्लेषणात्मक क्षमता भी आपको देखने के लिए मिलती है, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। इसके अंदर आपको मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के साथ साथ मिलता है सभी क्वेश्चन की डिटेल में आंसर की, साथ ही साथ सभी क्वेश्चन की सटीक उत्तरमाला। इस बुक को आप Amazon या FLIPKART से परचेस कर सकते हैं, जिसके लिंक मैंने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, या फिर आप इसे अपने नज़दीकी स्टोर से भी परचेस कर सकते हैं। स्टडी गाइड के साथ चक्षु प्रकाशन का प्रैक्टिस सेट भी आता है, जिसको आप लोग परचेस करके अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। इस बुक को परचेस करने के लिए लिंक दोनों के वीडियो की डिस्क्रिप्शन में है, अभी लिंक पर क्लिक करें और परचेस करें। और सबसे पहली जो अपडेट है एक लाख पदों पर नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन के बारे में। एक बीएड बीटीसी करने वाले अभ्यर्थी का सपना क्या होता है? एक बीएड और बीटीसी या डीएलएड करने वाले अभ्यर्थी का सपना होता है कि उसको बीएड और बीटीसी करने के बाद में एक बम्पर और बड़ी शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिल जाए उसके जीवन में, जिससे कि उस शिक्षक भर्ती के अंदर उसको नौकरी मिल जाए, है ना। अब यहाँ पे अलग-अलग चीज़ें आपके सामने आती हैं, क्योंकि बीएड और बीटीसी करने के बाद में नौकरी बड़ी आसानी से नहीं मिलती है और इसलिए बहुत सारे अभ्यर्थियों का सपना सिर्फ इतना सा होता है कि बम्पर पदों पर उनके लिए एक दो भर्ती निकाल दी जाए, जिससे कि उनका जो सिलेक्शन है वो आसानी से हो जाए। अब ऐसे में यहाँ पे अगर बात भर्ती को लेकर की जा रही है तो निश्चित तौर पर तीस हज़ार पदों पर प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर बात करें, बीस हज़ार जूनियर शिक्षक भर्ती के बारे में, या अगर बात की जाए पचास हज़ार से ज़्यादा TGT PGT भर्ती के बारे में। अब आप जानते हैं कि इसमें बीएड और बीटीसी दोनों अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, हालांकि दोनों की अलग-अलग योग्यताएं होती हैं। प्राथमिक में अब बीएड आवेदन नहीं कर सकता है, इससे पहले कर सकते थे, लेकिन इस तीस हज़ार भर्ती में बीएड नहीं करेगा, जबकि बीस हज़ार जूनियर भर्ती में बीएड बीटीसी दोनों आवेदन कर सकते हैं। बस शर्त ये होगी कि बीटीसी करने वाले जो भी अभ्यर्थी हैं उनको ग्रेजुएशन के आधार पर बीटीसी किया हो।
लेकिन TGT और PGT के अंदर सीधे तौर पे बीएड करने वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, जो कि हर बार एक अलग-अलग योग्यताओं के आधार पर आपको चयन किया जाता है। लेकिन प्राइमरी के अंदर ही ऐसा होता है, बाकियों के अंदर तो योग्यताएं पहले से ही फिक्स हैं। अब सवाल यह है कि आवेदन कब से करने हैं, इसके अलावा एग्ज़ाम डेट क्या है और ये भर्ती को लेकर नोटिफिकेशन कहाँ है। तो यहाँ पे है भर्ती का नोटिफिकेशन जिसको लेकर बात की जा रही है। अगर बात की जाए इस नोटिफिकेशन के बारे में तो यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा पीआरटी यानी कि प्राइमरी के लिए पंद्रह हज़ार तीन सौ उनसठ पद हैं, तो वहीं दूसरी तरफ बारह हज़ार छः सौ सड़सठ पद हैं पीआरटी के। ठीक है, ये किसके हैं? पीआरटी के लिए। इसी तरीके से अगर बात की जाए सिक्स टू एट के बारे में तो उनके लिए जो मेल के पद हैं वो ग्यारह हज़ार सात पद हैं और फीमेल के लिए आठ हज़ार छः सौ अड़तीस पद हैं। यानी कि कुल मिलाकर पीआरटी की अगर बात की जाए तो अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा यानी कि लगभग ऑलमोस्ट तीस हज़ार मान करके चलिए, क्योंकि छोटे-छोटे आंकड़ों में हम फंसेंगे तो लंबा हो जाएगा। कुल मिलाकर पचास हज़ार जो पद हैं वो यहाँ पर वन टू फाइव और सिक्स टू एट के हैं। वैकेंसी कहाँ से है आप सभी जानते हैं, बताने की मुझे आवश्यकता नहीं है। वैकेंसी सीधे तौर पे बिहार लोक सेवा आयोग की ओर से निकाली गई है। तो यहाँ पे पीआरटी और सिक्स टू एट के पदों को निकाल करके देखा जाए तो लगभग पचास हज़ार के समथिंग पद हो जाते हैं पीआरटी और सिक्स टू एट में। लेकिन इसके अलावा यहाँ पे कुछ और वैकेंसी यानी कि नाइन्थ और टेंथ, इसके अलावा इलेवेंथ और ट्वेल्थ के लिए, तो इसके संबंध में भी आवेदन मांगे गए हैं। यहाँ पे आप सभी देखेंगे नाइन्थ और टेंथ के विद्यालय अध्यापक के बारे में तो सोलह हज़ार नौ सौ सत्तर के समथिंग पद देखने के लिए मिलते हैं मेल के और छः हज़ार तीस पद देखने के लिए मिलते हैं फीमेल के। जब आप इसको भी टोटल करेंगे तो ये आंकड़ा भी बीस से ज़्यादा हो जाएगा। इसी तरीके से अगर बात की जाए एलेवेंथ और ट्वेल्थ के बारे में तो बाईस हज़ार के समथिंग आपको देखने के लिए मिलते हैं मेल के, है ना, यानी कि पीजीटी की बात करें, और सात हज़ार चार सौ सत्ताईस, सात हज़ार चार सौ सत्ताईस के समथिंग आप देखेंगे तो ये आंकड़ा भी आपके लगभग तीस के समथिंग चला जाता है। तो कुल मिलाकर अगर हम यहाँ पे आप सभी के लिए समराइज करने की कोशिश करें तो ये वैकेंसी आप सभी को एक लाख से ज़्यादा पद देकर के जाती है अगर आप इसमें आवेदन करना चाहते हैं तो। अब सवाल सीधा सा ये है कि इस वैकेंसी में कौन-कौन आवेदन कर सकता है और क्या-क्या इसकी योग्यताएं हैं। अगर बात की जाए वन टू फाइव में आवेदन करने के लिए तो यहाँ पे B T C D El Ed वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। अगर B T C D El Ed आप हैं तो आप इस वैकेंसी में आवेदन कर सकते हैं, लेकिन याद है आपके पास में सी टेट होना ही चाहिए, तभी आप इसमें आवेदन कर सकेंगे। ठीक है, तो सी टेट वाले अभ्यर्थी इसमें आवेदन करने के लिए पूरे तरीके से पात्र हैं। बाकी अगर बात की जाए, कुछ अभ्यर्थी ये भी पूछते हैं कि क्या U P T E T के आधार पर हम आवेदन कर सकते हैं, तो इसका जवाब है नहीं, U P T E T valid नहीं होगा, क्योंकि यूपी एक उत्तर प्रदेश राज्य के लिए करवाया जाता है, जबकि जो सी टेट होता है वो पूरे अलग-अलग राज्यों के लिए यानी कि केंद्र स्तर से करवाया जाता है, इसलिए ठीक है। आवेदन तेईस तारीख तक की इस, इसकी लास्ट डेट है, यानी कि कल तक। हालांकि अगर आप लेट शुल्क के साथ में आवेदन करना चाहते हैं तो 25 तारीख तक कर सकते हैं। तो 25 तारीख तक की इसकी लास्ट डेट रखी गई है। एग्ज़ाम की बात की जाए तो सात मार्च सात मार्च से इसके जो एग्ज़ाम है वो शुरू हो जाएंगे और सत्रह मार्च तक चलेंगे। तो हमने प्राइमरी की योग्यता बता दी। अब बीटीसी और डीएलएड को लेकर एक और भर्ती है जो कि जूनियर की है। इसमें बीएड और बीटीसी दोनों आवेदन कर सकते हैं। बीटीसी ग्रेजुएशन के आधार पर किया है तो आप आवेदन कर सकते हैं। साथ में सीटेट सिक्स टू एट वाला होना चाहिए। TGT और PGT के लिए बात की जाए तो इसमें बीएड वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आपके पास TGT वन के लिए एसटीईटी पेपर वन होना चाहिए और TGT PGT के लिए एसटीईटी पेपर टू। तो ये योग्यताएं हैं दोनों को लेकर। इसके आधार पर आप इन वैकेंसियों के अंदर आवेदन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये तो बात हो जाती है पूरी की पूरी भर्ती की और योग्यता के बारे में। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं कुछ और मुद्दों को लेकर भी। जैसा कि दोस्तों आप सभी जानते हैं कि इस समय पर उत्तर प्रदेश के अंदर भर्तियों को लेकर बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है। तो एसटीएफ की जांच से तय होगी आर ओ ए आर ओ परीक्षा का भविष्य। uppsc को मिले साक्ष्यों के आधार पर आंतरिक जांच समिति ने जांच को आगे बढ़ा दिया है, जिसको लेकर अलग-अलग समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी आप सभी के सामने है। इन तमाम मुद्दों पर अभ्यर्थी लगातार कहीं ना कहीं मांग कर रहे हैं कि जो भर्ती प्रक्रिया है उसको रद्द किया जाए। जैसे कि आर ओ ए आर ओ का मामला है और यूपी पुलिस कांस्टेबल है, दोनों की दोनों भर्तियों के पेपर लीक हो गए थे, इस प्रकार के दावे किए गए। और इन तमाम चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अब अभ्यर्थियों के माध्यम से मांग की जा रही है कि पेपर को रद्द करके नए सिरे से परीक्षा का आयोजन किया जाए। देखना ये होगा कि क्या इस पर कुछ होता भी है या इसी तरीके से जांच चलती रहेगी। फिलहाल ये थी आज की कुछ बड़ी और लेटेस्ट अपडेट। मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, tata bye bye, thank you, thank you for watching this video.